आपका स्वागत है बॉली अग्हराद के गलियारे में बॉलिविड के सुल्तान यानी सल्मान खान एक बात हमेसा कहते रहते हैं कि वो यारों के यार हैं जो दुस्पनों के दुस्पन जिस पर सल्मान खान महरबान हो गए समझ लो उसकी किस्मत भुल गई और उनसे दुस्मनी मोल लेने वालों का हाल हमेसा बुरा ही हुआ है इंडेस्ट्री में सल्मान की दोस्ती के चर्चे भी है और उनकी दुस्मनी के भी क्या आपको पता है फिल्म निस्टी में पांच लोग ऐसे हैं जो सल्मान को फुटी आख नहीं भाते आईए जानते हैं कौन हैं वो पांच लोग संजे लीडा भंसाली सल्मान खान ने संजे लीडा भंसाली के साथ फिल्मखामोसी हम दिल देजी के सनम की जो काफी हिट रही लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब दोनों के भी दरार आ गई आज आलम यह है कि सल्मान खान और संजे लिरा भंसाली एक दूसरे से बात तक नहीं करते हैं। सल्मान की नराजगी इस बात को लेकर रही है कि भंसाली न उन्हें लेकर बाद में कोई फिल्म नहीं बनाई। बिवेक ओब राय, इंडस्ट्री में बिवेक ओब राय को सलमान का सबसे बड़ा दुस्मन कहा जाता है। ये दुस्मनी तब सुरू ही जब सलमान एस औरिया के साथ रिलिस्टिप में थे, तो बिवेक ने बीच में सब कुछ बरबाद कर दिया था। सलमान से पंगा लेना बिवेक को काफी महँगा पड़ा, और उनका केरियर धीरे धीरे खत्म हो गया। लोग जानते हों लेकिन मसहूर कोरियोग्राफर सरोज खान भी सलमान को पसंद नहीं है। दोनों के बीच दरार तब आई जब सलमान बड़े स्टार नहीं थी। उन दिनों सलमान फिल्म अंदाज अपना-पना में काम कर रहे थी। और उसके एक गाने को सरोज खान कोरियोग अरजीत ने कहा क्या आप सो रहे थे और इस पर अरजीत ने पलट कर जवाब दिया। आप लोगों ने मुझे सुला दिया। अरजीत का एंदाज सलमान को अच्छा नहीं लगा। और वो भी इस कदर कि उन्होंने अपनी फिल्म सुल्तान से अरजीत का गाना हटवा मेडिया पर माफ की भी मांगी लेकिन सलमान ने उन्हें माफ नहीं किया। आज के लिए बस इतना ही।